अब हमने इस टेबल पे थोड़ी सी फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है। हम इसको थोड़ा सा ज़रा एक अच्छी लुक देना चाह रहे हैं। मैंने कल आप लोगों को एक डॉक्यूमेंट दिखाया था, उसमें अगर मैं आप लोगों को दिखा सकूँ, कुछ टेबल भी हमारे पास मौजूद हैं। ठीक है जी, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक टेबल है, ये आप देखें तो थोड़ा सा ज़रा अच्छे तरीके से फॉर्मेट हुआ हुआ है, यानी इस पर हेडर रो जो है वो हमें नज़र आ रही है। एक हेडर रो है, फिर एक लेफ़्ट साइड पे आपको हेडर कॉलम इसको कह लें, नीचे टोटल का आपको एक या टोटल का खाना कह लें, या हेडर जो वो नीचे सॉरी फुटर रो है वो आपको नज़र आ रही है। तो हम किस तरीके से इसको जो है वो इस तरह टेबल को, एक सिंपल टेबल को फॉर्मेट कर सकते हैं। एक तो जिस तरह हमारे पास पैराग्राफ और कैरेक्टर स्टाइल्स बने बनाए मौजूद थे कुछ, इसी तरह हमारे पास टेबल के भी कुछ स्टाइल्स जो हैं वो बने बनाए मौजूद हैं। ठीक है जी, तो अगर आप अपनी स्क्रीन पर देखें यहाँ पर ऊपर टेबल डिज़ाइन के अंदर यहाँ पर ये टेबल स्टाइल्स के नाम से ये एक ग्रुप मौजूद है। इसके अंदर हमारे पास ये टेबल स्टाइल्स पहले से बने बनाए जो है वो मौजूद हैं। ठीक है, तो इनमें से आप कोई भी टेबल स्टाइल सेलेक्ट करें। फॉर एग्जांपल मैं ये वाला टेबल स्टाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो आप देखें कि वो ऑटोमेटिकली उसने कुछ सेटिंग जो है वो हमारे टेबल के ऊपर अप्लाई कर दी, यानी उसने खुद ही जो है वो हेडर रो एक बना दी। ठीक है जी, और बाकी जो नीचे वाली रोज़ थी उनमें अल्टरनेटिव कलर्स जो है वो अप्लाई कर दिए, यानी एक रो पे कलर है, फिर एक रो वाइट है, फिर कलर्ड है, फिर वाइट है, इस तरीके से। जो इधर वाला टेक्स्ट था, यानी लेफ्ट जो हमारे पास कॉलम था, हेडर कॉलम इसको कह लें, तो फर्स्ट कॉलम इसको उसने ऑटोमेटिकली बोल्ड कर दिया। नीचे वाली जो आखिरी रो थी, फुटर रो कह लें इसको, या टोटल वाला कॉलम कह लें, टोटल रो कह लें, इसको भी उसने ऑटोमेटिकली बोल्ड कर दिया। तो ये कुछ यानी हमारे पास इधर बने बनाए स्टाइल्स मौजूद हैं, बने बनाए स्टाइल्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जी, और कुछ हम अपनी मर्ज़ी से डिज़ाइन बना सकते हैं। ठीक है, ये बने बनाए स्टाइल्स हमारे पास मौजूद है।
टेबल्स के। तो फॉर एग्जांपल एक ये डिज़ाइन है, ये है, तो आप कोई भी बना बनाया इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी में अगर आप नीचे देखें तो मॉडिफाई टेबल स्टाइल का ऑप्शन मौजूद है, और नीचे यानी अगर आप इसमें नीचे जाएं तो आप ये देखें कि मॉडिफाई टेबल स्टाइल, ठीक है जी, और इसी तरह न्यू टेबल स्टाइल का ऑप्शन आपके पास मौजूद है। तो आप जो है वो टेबल स्टाइल अपनी मर्ज़ी से भी नया भी बना सकते हैं, ठीक है जी। टेबल स्टाइल्स पे जाएंगे, आप स्टाइल का नाम रखें, सेलेक्ट स्टाइल हमने टेबल स्टाइल रखना है, बेस्ड ऑन नॉर्मल टेबल, ठीक है जी। इसको नॉर्मल टेबल ही रहने दें, इसको आप ना चेंज करें। और apply formatting to whole table, अब ये नीचे हमारे पास इसके डिफरेंट ऑप्शंस आ रहे हैं, ठीक है जी, कि होल टेबल पे कौन कौन सी फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है। आप चाहते हैं कि जी फॉन्ट हमारा जो है वो इसमें टेबल्स के में ये वाला हो, साइज़ इसका यही रहे, और कलर जो है वो इसका फॉन्ट का ब्लैक हो, ठीक है जी। बॉर्डर जो है वो टेबल्स के सिंपल हों, सारे बॉर्डर शो हों, ठीक है जी, मैं सारे बॉर्डर्स चाहता हूँ। और कलर जो है वो मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा ब्लू है, शेडिंग जो है वो मैं इसी का जो लाइट वर्जन ले रहा हूँ, ठीक है जी। टेक्स्ट जो है वो मैं चाहता हूँ दरमियान में हो, दरमियान में। अब ये टेक्स्ट के हमारे पास 6-9 ऑप्शन है, ठीक है जी। ये टॉप लेफ्ट है, ठीक है, फिर टॉप सेंटर है, फिर टॉप राइट है, उसके बाद सेंटर लेफ्ट है, फिर सेंटर मिडल है और सेंटर राइट है, और इसी तरह ये नीचे वाले तीन ऑप्शन है। ये नीचे आपको साथ साथ उसका प्रीव्यू भी दिखाता जाएगा, ठीक हो जी। ये सेटिंग मैंने अप्लाई कर दी पूरे टेबल पे। मैं स्टाइल भी है वो इसका नाम रख रहा हूँ my first style, ठीक है जी। अब मैं चाहता हूँ कि जो हेडर रो है उसकी फॉर्मेटिंग किस तरह हो, उस पर मॉन्टसेरेट हो, बोल्ड हो, ठीक है जी। कलर जो है वो उसका मैं टेक्स्ट का वाइट करना चाह रहा हूँ, क्यों? इसलिए कि मैं इसका हेडर का उसके शेड जो है वो डार्क करना चाह रहा हूँ, और जो लाइंस का कलर है वो मैं वाइट करना चाह रहा हूँ, और बॉर्डर जो है वो मैं चाह रहा हूँ सिर्फ इन साइड बॉर्डर जो है वो अप्लाई हो, ठीक है जी, ठीक है जी। सिर्फ इन साइड वाले, मतलब मैं बीच वाले बॉर्डर जो है वो शो करना चाह रहा हूँ, ठीक हो गया जी। और इसका मैं टेक्स्ट जो है वो मिडल में रखना चाह रहा हूँ और सेंटर में। तो बाकी भी आप इधर से सारी सेटिंग इसी तरह टोटल रो से मुराद जो आपका मुकम्मल टेबल है उसकी जो सबसे आखिरी रो होगी उसको टोटल रो कहते हैं हम। फर्स्ट कॉलम लेफ्ट साइड वाला जो कॉलम है वो फर्स्ट समझा जाएगा। अगर आप उर्दू इस्तेमाल करें और आपने टेक्स्ट डायरेक्शन चेंज की हुई है तो तब आपका राइट साइड वाला जो पहला कॉलम है उसको फर्स्ट कॉलम कंसीडर किया जाएगा। इसी तरह लास्ट कॉलम का ऑप्शन है, बैंडेड रोज और बैंडेड कॉलम्स। बैंडेड रोज का मतलब यह है अल्टरनेटिव रोज, यानी पहली रो का और कलर हो, दूसरी का और, तीसरी का और, चौथी का और, ठीक है जी। ऑड और इवन करना चाह रहे हैं, यानी ऑड बैंडेड रोज को आप कौन सा कलर देना चाह रहे हैं और इवन बैंडेड रोज, ठीक है जी। ऑड बैंडेड रोज का मतलब क्या होगा कि पहली रो, तीसरी रो, पांचवी, सातवीं एंड सो ऑन। इसी तरह इवन जो रोज हैं वो दूसरी, चौथी, छठी एंड सो ऑन, ठीक है जी। तो इनकी आप अलग अलग सेटिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इवन बैंडेड रोज जो है वो उनका फिल कलर जो है वो मैं वाइट करना चाह रहा हूँ, तो ये आप देखें इनका वाइट हो गया, ठीक हो गया जी। तो इस तरीके से आप इसी तरीके से बैंडेड कॉलम्स हैं और इवन, ठीक है जी। टॉप लेफ्ट सेल है, टॉप राइट सेल है, ये आप इस तरीके से यानी अकेले अकेली चीज़ आप यहाँ पे सेटिंग जो है वो कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग करने के बाद आप इसको जस्ट ओके कर दें तो आपका टेबल स्टाइल जो है वो सेव हो जाएगा। और यहाँ पे नीचे जो है वो टेबल स्टाइल्स के अंदर, सॉरी ऊपर जो है वो कस्टम स्टाइल्स के ऊपर यहाँ पे आपके पास ये आ जाएगा। तो इस पर आप क्लिक करें तो ये आपका टेबल स्टाइल जो है वो आप देखें कि जो आपने डिज़ाइन किया था वो बन चुका है, ठीक है जी। इस तरीके से हम एक अपनी मर्ज़ी का टेबल स्टाइल बना भी सकते हैं, पहले से जो बने बनाए टेबल स्टाइल्स हैं उनको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ठीक हो गया जी। अब यही सेम चीज़ें हमारे पास जो हमने टेबल स्टाइल के मॉडिफाई ऑप्शन में जाके देखी हैं, यही सेम चीज़ें सारी की सारी हमें अगर आप इसी जो है वो टैब के अंदर देखें तो यहाँ पे हमारे पास लेफ्ट साइड पे टेबल स्टाइल ऑप्शंस शो हो रहे हैं, यानी हेडर रो अगर आप इससे चेक बॉक्स ख़त्म कर देते हैं तो आपकी हेडर रो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है जी। अगर फर्स्ट कॉलम आप जो है वो चेक बॉक्स ख़त्म कर देते हैं तो ये ख़त्म हो जाएगी, अगर आपने उसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा अलहदा से कोई फॉर्मेटिंग, फिलहाल जो हमने स्टाइल बना हुआ है इस पर हमने फर्स्ट कॉलम का कोई अलहदा से सेटिंग अप्लाई नहीं की हुई। इसी तरह हमने बैंडेड रोज़ का ऑप्शन अप्लाई किया था, अगर ये मैं ख़त्म कर दूँ तो आप देखिए कि बैंडेड रोज़ ख़त्म हो चुकी है, इसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह टोटल रो है, बैंडेड कॉलम्स है, तो जो जो भी आपने सेटिंग अप्लाई की हुई होंगी या अगर आपने बिल्ट इन स्टाइल को इस्तेमाल किया हुआ है तो उस पर जो जो सेटिंग्स यहाँ से अप्लाइड होंगी उनको आप यहाँ से डायरेक्टली ऑन ऑफ कर सकते हैं बड़ी ईजीली, ठीक है जी। उसके बाद ये हमारे पास शेडिंग का ऑप्शन है, ये वही टेक्स्ट बॉक्स की शेडिंग है, यानी अगर किसी ख़ास खाने को आप अलहदा से कोई शेड देना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि ये वाला जो खाना है इसको मैं एक अलहदा जो है वो शेड कलर देना चाह रहा हूँ, तो इसको सिलेक्ट करके मैं यहाँ से इसको शेडिंग जो है वो अलग शेडिंग एक दे सकता हूँ, ठीक है जी। इसी तरह फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे बीच में कोई खाना जो है वो उसकी अलहदा शेडिंग चाहिए तो मैं इस तरीके से इसको सेलेक्ट करके जो है वो मैं अलहदा शेड दे सकता हूँ।
फिर उसके बाद आपके पास बॉर्डर्स का ऑप्शन है, ठीक है जी। बॉर्डर्स के ऑप्शन में बॉर्डर स्टाइल है कि बॉर्डर का आप कौन सा स्टाइल, सिंगल लाइन है, थोड़ी मोटी लाइन है, डबल लाइन है, कौन सा ऑप्शन आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, ये भी आपके पास यहाँ पर डिफरेंट, अगर यहाँ से सिलेक्ट करते हैं तो ये आपके पास फिर मुख्तलिफ ऑप्शन मज़ीद आपके पास आ जाएंगे। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी का, और यहाँ से उसकी विड्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक हो गया जी। और बॉर्डर का कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, बॉर्डर का कहाँ कहाँ पे आप लगाना चाह रहे हैं। अब ये इसमें एक और चीज़ हमारे पास मौजूद है, बॉर्डर पेंटर, ठीक है जी। यहाँ से आप सारी चीज़ें सेलेक्ट करें, ठीक है जी। वो स्पेसिफिक स्टाइल आप किसी ख़ास बॉर्डर पे, मिसाल के तौर पर मैं इधर से ये रेड कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब मैं ये बॉर्डर किसी ख़ास जो है वो उस पर बनाना चाह रहा हूँ, तो सिंपल मेरा आइकन आप देखें तो चेंज हो चुका है। इसको आप सिंपल क्या करें, ड्रैग करके इस तरीके से ये आप जो है वो बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। तो एक अलहदा से मतलब आप कोई लाइन लगाना चाह रहे हैं विद इन the table या विद इन the जो है ना वो कॉलम, विद इन the रो, आप अलहदा से कोई बनाना चाह रहे हैं, तो बजाय इसके कि आप जो है वो उसको सेलेक्ट करके उसका बॉर्डर यहाँ से सिलेक्ट करें, आउटसाइड बॉर्डर, इनसाइड बॉर्डर उस पर करें, आप सिंपली जो है वो यहाँ से बॉर्डर पेंटर ये सिलेक्ट करें, यहाँ से अपनी मर्ज़ी की चीज़ें सिलेक्ट करें, ऑप्शन फॉर्मेटिंग, और इसके बॉर्डर के ऊपर जो है वो अप्लाई कर दें, ठीक है जी। अब ये तो बड़ा सिंपल है, फॉर्मेटिंग से रिलेटेड था। उसके बाद हमारे पास आ जाता है ऑप्शन लेआउट का, ठीक है जी। लेआउट में हमारे पास जो है वो सेलेक्ट का ऑप्शन है कि सिलेक्ट सेल सेलेक्ट करना है, ठीक है जी, यानी जिसमें आपका कर्सर मौजूद है वो वाला सेल आपका सेलेक्ट हो जाएगा, जिसमें कर्सर मौजूद है पूरा कॉलम सेलेक्ट करना चाह रहे हैं पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा, रो करना चाह रहे हैं रो हो जाएगी, ठीक है जी। यानी फॉर एग्जांपल मैं इस वाली रो को सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ तो रो पे क्लिक करेंगे तो आपकी रो मुकम्मल सेलेक्ट हो जाएगी। मुकम्मल टेबल सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप मुकम्मल टेबल इधर सेलेक्ट कर सकते हैं। बजाय इसके कि हम यहाँ से जाके सेलेक्ट करें, हमारे पास डायरेक्टली हम पेज के ऊपर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसका तरीका क्या है, अगर आप अपने टेबल के ऊपर कर्सर लेके जाएं तो ये देखिए, जब आप करीब लेके आएंगे कर्सर तो ये आपका कर्सर इस तरीके से ब्लैक एरो में चेंज हो जाएगा, ठीक है। इससे आप क्लिक करेंगे तो आपका पूरा कॉलम, जिस कॉलम के ऊपर आप क्लिक करेंगे पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। सेम इसी तरह अगर आप राइट साइड पे लेके जाएं, सॉरी लेफ्ट साइड पे, तो आपका कर्सर इस तरीके से जो है वो ब्लैक पॉइंटर में चेंज हो जाएगा। इससे आप क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी रो जो है सेलेक्ट हो जाएगी। सॉरी, इस तरीके से अगर आपके पास आएगा तो वो सेल सेलेक्ट होगा, और अगर आपके पास जो है वो ठीक है जी। बाहर एरो लेके जाएंगे तो फिर आपकी पूरी रो सेलेक्ट होगी, ठीक है जी। अगर टेढ़ा एरो इस तरीके से आ रहा है तो आपका सिर्फ वो सेल सेलेक्ट होगा, ठीक है जी। वो हर सेल के ऊपर आपके पास ये ऑप्शन आ जाती है, ठीक हो गया जी। अगर पूरा टेबल आप सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो टेबल के ऊपर टॉप लेफ्ट कॉर्नर जो है इसके ऊपर ही आपको एक प्लस की अलामत सी बनी हुई नज़र आ रही है, ये वाली, इस पर आप क्लिक करेंगे। जब आप इस पर कर्सर लेके जाते हैं तो ये इस तरह से आइकन आपका चेंज हो जाता है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका पूरा टेबल जो है वो इस तरीके से सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक हो गया जी। उसके बाद हमारे पास ये प्रॉपर्टीज़ है, ये प्रॉपर्टीज़ आपको दिखा रहा है टेबल की जो साइज़ है सेंटीमीटर्स में है, परसेंट में आप जो यहाँ से कर सकते हैं सेलेक्ट। उसके बाद अलाइनमेंट है, ठीक है जी, अलाइनमेंट आप किस तरह से करना चाह रहे हैं। टेक्स्ट रैपिंग है, अगर आपने कोई इमेज इंसर्ट किया है वो टेक्स्ट रैपिंग हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह बड़ी तफसील के साथ, ठीक है जी। बाकी आगे वो रोज़ की, कॉलम्स की, सेल की, अल्टरनेटिव टेक्स्ट जो है, ये सारी सेटिंग्स आपके पास यहाँ पर मौजूद है। आप इसको अपनी मर्ज़ी से अपने हिसाब से तमाम की तमाम सेटिंग जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। उधर जाने के बजाय हमारे पास यही सेटिंग सारी यहाँ पर भी मौजूद है, हम यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है जी। ड्रॉ टेबल का ऑप्शन मौजूद है, आप टेबल एक नया ड्रॉ करना चाहते हैं, ठीक है जी, तो आप यहाँ से जो है वो टेबल ड्रॉ कर लें, ठीक है जी। यूँ ड्रैग करेंगे तो आपका टेबल ड्रॉ हो जाएगा। इस तरीके से हम ड्रॉ करते नहीं हैं नॉर्मली, क्योंकि जब हमारे पास डायरेक्ट ऑप्शन है टेबल इंसर्ट करने का तो हम आसानी से इरेज का ऑप्शन भी हम इस्तेमाल नहीं करते। अगर आपने इरेज करना है, ठीक है जी, तो आप इरेज कर सकते हैं इस तरीके से। मिसाल के तौर पर मुझे ये इरेज करनी है, कॉलम एक बीच में से ये जो बॉर्डर है, ठीक है, तो ये दोनों को क्या कर देगा, इरेज कर देगा, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप इरेजर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगेन हम नॉर्मली इसको इस्तेमाल नहीं करते, हमारे पास टूल्स पहले से जो मौजूद हैं उन्हीं को नॉर्मली इस्तेमाल कर लेते होते हैं। उसके बाद हमारे पास डिलीट का ऑप्शन है। अगर आप कोई एक रो डिलीट करना चाह रहे हैं, एक सेल डिलीट करना चाह रहे हैं, कॉलम डिलीट करना चाह रहे हैं या मुकम्मल टेबल डिलीट करना चाह रहे हैं, तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसमें हमेशा याद रखिएगा कि जिस जगह पे आपका कर्सर मौजूद है ये चीज़ उस पर अप्लाई होगी। यानी फॉर एग्जांपल आपका कर्सर जो है वो इस वाले खाने में मौजूद है, अगर आप रो डिलीट करते हैं तो आपकी ये ए वाली रो मुकम्मल जो है वो डिलीट हो जाएगी। इसी तरह अगर आप कॉलम डिलीट का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो ये टोटल कॉन्च वाला जो कॉलम है ये मुकम्मल डिलीट हो जाएगा। और अगर आप सेल का ऑप्शन करते हैं तो ये वाला सेल डिलीट हो जाएगा। और ऑब्वियसली जब टेबल का ऑप्शन अगर सेलेक्ट करेंगे तो आपका पूरा का पूरा टेबल जो है वो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद इंसर्ट का ऑप्शन है। एक शॉर्टकट मैंने आप लोगों को बता दिया था कि टेबल के बीच में ही अगर आप हर रो के बीच में या कॉलम के बीच में कर्सर लेके जाते हैं तो यहाँ पे आप डायरेक्टली भी इंसर्ट कर सकते हैं। अगर नहीं होता तो आप यहाँ से जाके भी इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक हो गया जी।
अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पे हमारे पास स्प्लिट सेल, मर्ज सेल और स्प्लिट टेबल का ऑप्शन मौजूद है। मर्ज सेल का क्या मतलब है कि अगर आपको कहीं पे ज़रूरत पड़ जाती है कोई दो सेल या दो तीन सेल, सेल से मुराद होता है कि एक खाना जो है हमारा टेबल का, उसको हम सेल का नाम देते हैं। तो अगर आपने दो तीन खाने मतलब मर्ज करने हैं तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक रो ऐड कर देता हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि ये सारे खाने, ये चारों के चारों जो है वो मर्ज हो जाए। तो हमारे पास मर्ज सेल का ऑप्शन है, इस पर मैं करूँगा तो ये एक खाना बन जाएगा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टोटल। ठीक हो गया जी। इसी तरह स्प्लिट सेल का ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल मैंने ये दोनों सेल जो है वो मर्ज कर दिए, बाद में मुझे ज़हन में आया कि नहीं यार इनको अलहदा ही होना चाहिए, तो मैं दोबारा से वापस इनको स्प्लिट सेल के ऑप्शन के ज़रिए इसको स्प्लिट कर सकता हूँ। कितने कॉलम चाहिए हमें? 2, रो हमें एक ही चाहिए, तो हम 2 कॉलम और 1 रो ओके प्रेस करेंगे तो आप ये देखें कि ऑटोमेटिकली वापस जो है वो दो खानों में हो जाएंगे। अच्छा, इनमें अब बाज़ औक़ात क्या होगा, जब आप सेल को स्प्लिट करते हैं तो ये हमेशा इक्वली जो है वो साइज़ में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। ठीक है जी, यानी ये वाले सेल की जो विड्थ है और ये वाली सेल की जो विड्थ है ये इक्वल हो जाएगी। अगर आपकी पहले जो है वो विड्थ डिफरेंट थी, फॉर एग्जांपल ये वाला जो खाना है इसकी अगर आप विड्थ देखें तो 3 सेंटीमीटर है। ठीक है जी, इस खाने को मैं अगर सेलेक्ट करूं और ऊपर आपको दिखाऊं तो ये अगर आप यहाँ पर देखें तो 3 सेंटीमीटर जो है वो इसकी विड्थ है, जबकि ये वाला जो खाना है इसकी 3.25 सेंटीमीटर है, यानी थोड़ा सा जो है वो उससे बड़ा है। इसी वजह से ये वाला नीचे वाला खाना आपको बॉर्डर जो है वो थोड़ा सा इसका साइड पे नजर आ रहा है। तो कोई मसला नहीं है, आप दोनों सेल्स को सिलेक्ट करें, ठीक है जी, दरमियान से बॉर्डर को पकड़ें और इसके बराबर ले आए तो उसके बराबर एडजस्ट हो जाएगा। अगर यहाँ से एडजस्ट करने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, यानी आप दोनों सेल सेलेक्ट करके आपको यहाँ से एडजस्ट नहीं हो रहा सही तरीके से, तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं कि ऊपर वाले सेल की जो भी विड्थ है नीचे वाला सेल सेलेक्ट करके उसको वो वाली विड्थ जो है वो दे दें। ठीक है जी, 3 सेंटीमीटर दिया तो ये आपका जो है वो 3 सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑब्वियसली अब इसमें ये प्रॉब्लम आएगी कि अगले सेल जो उस हिसाब से पीछे हमारे पास हो जाएंगे, तो आपको वापस जो है वो सारे सेल्स की जो है वो इस तरीके से वैल्यू दे के इनको एडजस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, यानी ये डिफरेंट तरीके हैं हमारे पास, डिफरेंट वेज हैं, उन डिफरेंट तरीकों से डिफरेंट वेज से हम इसको एडजस्ट जो है वो कर सकते हैं। ठीक हो गया जी। उसके बाद हमारे पास स्प्लिट टेबल का ऑप्शन है, यानी अगर आपने कोई एक बड़ा टेबल बनाया था, फिर आपको कहीं ज़रूरत पड़ गई उनको दो हिस्सों में तकसीम करने के लिए। मिसाल के तौर पर मैं चाहता हूँ कि ये इतना हिस्सा जो है वो एक नए टेबल में अलहदा एक टेबल बन जाए, तो मैं स्प्लिट टेबल के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो अब आप ये देखें कि ये ऊपर वाला टेबल एक अलग टेबल है और नीचे वाला टेबल जो है वो एक अलग टेबल बन चुका है। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप टेबल को भी दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं, दो टेबल्स बना सकते हैं एक टेबल से।
उसके बाद हमारे पास ऑटो फिट का ऑप्शन है। ऑटो फिट कंटेंट्स नॉर्मली हमारे ऑटो फिट ही होते हैं। जैसे जैसे हम कंटेंट लिखते जाते हैं तो हमारे सेल का साइज़ उस हिसाब से बड़ा छोटा जो है वो होता जाता है। और हमारे सेल का साइज़ जो है, टेबल का साइज़ जो है वो विद इन मार्जिन ही रहता है, ठीक है जी। अगर आप उसको मार्जिन से कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको खुद से जो है वो एडजस्ट करना पड़ेगा। तो वो किस तरीके से करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर आप गौर करें अपने ऊपर वाले रूलर पे, अगर हमारा कर्सर टेबल के अंदर मौजूद है तो अगर आप गौर से देखें तो हमारा ऊपर वाला रूलर जो है उसमें कुछ ये डिफरेंट जो है वो ऑप्शंस आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है जी। कुछ डिफरेंट किस्म के जो है वो आइकन्स नज़र आ रहे हैं। तो मिसाल के तौर पर ये वाला खाना बाकी खानों से ज़रा बड़ा है लेकिन है पेज के मार्जिन के बराबर, लेकिन मैं इसको थोड़ा छोटा करना चाह रहा हूँ, बेशक पेज के मार्जिन से ज़्यादा दूर हो जाए कोई मसला नहीं। तो मैं सिंपल क्या करूँगा, इधर से पकड़ के भी मैं इसको कर सकता हूँ, ठीक है जी, और मैं ऊपर से पकड़ के भी इसको जो है वो छोटा कर सकता हूँ, ठीक है जी। याद रखिएगा कि हमने ये जो आइकन बने हुए हैं, ये जो बीच में आपको डॉटेड से एक ग्रिड सा बना हुआ आइकन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर अपना कर्सर लेके जाना है और जब आपका कर्सर इस तरीके से डबल एरो में चेंज हो जाए, ठीक है जी, इस तरीके से डबल एरो में चेंज हो जाए तो तब आपने जो है वो क्लिक करके इसको ड्रैग करना है, ठीक है जी। इसी तरह मैं बीच में से भी इसको ड्रैग कर सकता हूँ, ठीक हो गया जी। किसी भी कॉलम को बड़ा छोटा मैंने करना है तो मैं इस तरीके से हम विद इन the table भी बीच में से भी इनको कॉलम को बड़ा छोटा कर सकते हैं, लेकिन आप देखिएगा डिफरेंट क्या है ऊपर से करने में और नीचे से। अगर मैं नीचे से किसी कॉलम को बड़ा छोटा करता हूँ तो आप ये देखें कि टेबल का जो एक्चुअल साइज़ है वो उतने का उतना ही है, सिर्फ वो दो कॉलम्स बड़े छोटे होंगे जिनके दरमियान से मैं इसको बॉर्डर को जो है वो पकड़ के बड़ा छोटा कर रहा हूँ, ठीक है जी। अगर यही काम मैं ऊपर से पकड़ के करूँगा तो आप देखें कि कॉलम्स का मतलब अगले कॉलम का साइज़ वही रहेगा, आपका टेबल जो है वो मूव होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ओरिजिनल टेबल का साइज़ भी यानी कि उसके साथ साथ इंक्रीज होगा। तो ये डिफरेंट तरीके हैं, हम इसको इस तरीके से कॉलम का साइज़ और सेम इसी तरह आप रो का साइज़ जो है वो बड़ा छोटा इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक हो गया जी। उसके बाद हमारे पास अगर कोई फिक्स्ड अमाउंट आप देना चाह रहे हैं कि भाई मेरे हर कॉलम की जो है वो विड्थ इतनी होनी चाहिए, ठीक है जी, इस दूसरे कॉलम की विड्थ इतनी होनी चाहिए, तो आप फिक्स अमाउंट भी यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है जी। उस कॉलम को सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे जो वो अमाउंट लिखें। अब ऑब्वियसली अगर आपने नीचे को इस तरह से मर्ज किया हुआ कॉलम तो उसको सिलेक्ट ना करें, साथ सिर्फ ऊपर वाले हिस्से को सिलेक्ट कर लें और यहाँ पे आप अपनी अमाउंट जो है वो जितनी भी आप रखना चाह रहे हैं वो दे रहे हैं।
उसके बाद हमारे पास हाइट का ऑप्शन है। हाइट से मुराद जो रो हाइट है, ठीक है जी, ये आप अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर अगर वैल्यू के हिसाब से देना चाहें तो वैल्यू दे के भी उसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, distribute rows and distribute columns, ठीक है जी। अब ये डिस्ट्रीब्यूट रोज और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम्स का क्या फ़ायदा है? इसका फ़ायदा ये है कि बाद का फॉर एग्जांपल मैंने जो है वो ये वाला कॉलम गलती से मेरे से ऐसे बड़ा हो गया, ठीक है जी, और एक ये वाला कॉलम जो है इसका साइज़ डिफरेंट है, सॉरी रो, इस रो का साइज़ डिफरेंट है। मैं ये चाहता हूँ कि इन सब रोज़ का साइज़ सेम हो, ठीक है। टेबल की ओरिजिनल जो ऊंचाई है, ओरिजिनल जो ऊपर से नीचे तक साइज़ है वो यही रहे। ये बीच वाले जो रोज़ है मेरी, इनका जो साइज़ है वो आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए इक्वली। तो मैं सिंपल क्या करूँगा, इन सारी रोज़ को सिलेक्ट करूँगा और डिस्ट्रीब्यूट रोज़ के बटन पे क्लिक करूँगा तो वो उन सब रोज़ को इक्वल जो हाइट है उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, ठीक है जी, और हर रो की हाइट जो है वो इक्वल हो जाएगी। सेम इसी तरह अगर आप कुछ कॉलम्स को चाहते हैं कि भाई ये कॉलम्स इक्वल साइज़ में हो, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो उनका साइज़, तो उनको आप इसी तरीके से सिलेक्ट करें और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम का ऑप्शन सेलेक्ट करें तो आप देखें कि हर कॉलम का साइज़ जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब ये देखिए 2.84 है, ये भी 2.84 है और ये भी 2.84 है। इसी तरह रो अगर आप देखें तो 1.23, इसका साइज़ भी 1.23, इसका भी 1.23 और इसका भी 1.23। तो ये एक बड़ा हैंडी फीचर है हमारे पास। जब हम टेबल बना रहे होते हैं, बाज़ औक़ात क्या होता है, कुछ के अंदर हमारे पास टेक्स्ट ज़्यादा होता है, कुछ खानों के अंदर, कुछ के अंदर हमारे पास टेक्स्ट कम होता है, तो उसकी वजह से हमें बाज़ औक़ात प्रॉब्लम आ रही होती है कि कुछ खाने बड़े बन रहे हैं, कुछ छोटे बन रहे हैं। तो हम इस तरीके से जो है वो डिस्ट्रीब्यूट रो और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम का फीचर इस्तेमाल करके बड़ी आसानी से जो है वो हम अपने टेबल की लुक को जो है वो अच्छा बना सकते हैं। ठीक हो गया जी। उसके बाद ये वही टेक्स्ट की अलाइनमेंट है। अभी हमने इस टाइम जो है वो टेक्स्ट अलाइनमेंट अलाइन सेंटर किया हुआ, यानी लेफ्ट टू राइट भी सेंटर किया हुआ है, टॉप टू बॉटम भी सेंटर किया हुआ है। लेकिन अगर आप लोग गौर करें तो ये हमारा टेक्स्ट इस टाइम जो है वो सेंटर में नहीं है, यानी ऊपर दाएं बाएं से तो सेंटर में है लेकिन ऊपर नीचे से सेंटर में नहीं है। ये प्रॉब्लम हमें तब पेश आती है जब हमने लाइन स्पेसिंग जो है वो अप्लाई की हुई हो, यानी 1.5 1 पॉइंट से ज़्यादा, या हमने आफ्टर पैराग्राफ स्पेसिंग जो है वो अप्लाई की हुई हो। तो अगर मैं अपने होम टैब पे वापस जाऊं और इंडेंट एंड स्पेसिंग में जाऊँ तो अब यहाँ पे देखें कि हमने जो है वो 1.25 लाइन स्पेसिंग जो है वो ऐड की हुई और पैराग्राफ स्पेसिंग भी ऐड की हुई है। तो हम ये सब चीज़ों को ख़त्म कर देंगे, सिंगल लाइन स्पेसिंग हम कर देंगे एंड then okay. अब आप देखें कि आपका टेक्स्ट जो है वो वर्टिकली भी बिल्कुल सेंटर में जो है वो आ चुका है। ठीक है जी। तो ये बाज़ औक़ात हमें प्रॉब्लम आ रही होती है, बाज़ औक़ात लोगों को जो नए यूज़र्स हैं उनको पता नहीं लगता, वो कहते हैं जी हमने यहाँ से जो है वो लेआउट तो सिलेक्ट किया हुआ है दरमियान वाला, लेकिन टेक्स्ट हमारा फिर भी जो है वो दरमियान में नहीं आ रहा, तो ये क्या वजह है। ठीक हो गया। उसके बाद टेक्स्ट डायरेक्शन है। बाज़ औक़ात क्या होता है कि हमारे पास अगर एक सेल के अंदर हमारे टेक्स्ट बहुत ज़्यादा है और जगह हमारे पास थोड़ी है, तो हम नॉर्मली क्या कर देते हैं, हम टेक्स्ट की डायरेक्शन चेंज कर देते हैं, यानी उसको हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल कर देते हैं। ठीक है जी। तो यहाँ से आप फॉर एग्जांपल ये वाला जो टेक्स्ट है मैं इसको जो है वो ऊपर की तरफ को जो है वो वर्टिकली कर देता हूँ, इस खाने को मैं नीचे की तरफ बढ़ा देता हूँ। ठीक है, तो ये आपका टेक्स्ट जो है वो वर्टिकली इस तरीके से हो जाएगा। इस पर दोबारा क्लिक करेंगे तो वापस जो है वो अपनी ओरिजिनल हालत में आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको टेक्स्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास सेल मार्जिन्स का ऑप्शन है। ठीक है जी। सेल मार्जिन के ऑप्शन में हमारे पास जो है वो इस पर अगर आप क्लिक करें, सेल मार्जिन क्या है कि मैं आपको दिखाता हूँ। मैं टेक्स्ट जो है वो अपना सेंटर की बजाय लेफ्ट अलाइन कर रहा हूँ। अब आप देखें कि मैंने अगरचे अपना टेक्स्ट लेफ्ट अलाइन किया, लेकिन फिर भी सेल का जो बॉर्डर है उससे और टेक्स्ट के दरमियान, सेल के और टेक्स्ट के दरमियान जो है वो आपको फासला नज़र आ रहा होगा। जिस तरह हमारे पास पेज का मार्जिन होता है, यानी पेज के बॉर्डर से टेक्स्ट के दरमियान जो फासला होता है उसको हम पेज मार्जिन कहते हैं। सेम इसी तरह हमारे पास विद इन अ सेल भी एक मार्जिन होता है। ठीक है, यानी सेल का जो बॉर्डर है, ये जो बॉक्स है, इसकी जो साइडों पे बॉर्डर है, इससे और टेक्स्ट के दरमियान जो फासला है इसको हम मार्जिन कहते हैं, इसको हम सेल मार्जिन कहते हैं। तो ये सेल मार्जिन के बटन पे अगर आप क्लिक करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड पे 0.19 सेंटीमीटर और राइट साइड पे 0.19 सेंटीमीटर ऑलरेडी जो है वो सेल मार्जिन अप्लाइड है। तो टॉप और बॉटम पे कोई सेल मार्जिन नहीं है। तो ये आप अपनी मर्ज़ी से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा जो है वो कर सकते हैं। ठीक है जी। तो जिस तरह हमारे पेज का मार्जिन होता है, सेम उसी तरह आप अपने सेल का मार्जिन भी जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा जो भी आप रखना चाहें वो रख सकते हैं। ठीक हो गया जी, क्लियर हो गया आसिफ भाई, ये चीज़ समझ आ गई सेल मार्जिन की?
जी, क्लियर हो गया।
चल ठीक हो गया जी। अच्छा जी, उसके बाद हाँ हमारे पास वही सॉर्ट का ऑप्शन है। सॉर्ट के ऑप्शन में आप जो है वो सॉर्ट आउट कर सकते हैं। जिस तरह हमने लिस्ट में देखा था कि हम लिस्ट में डिफरेंट जो है वो चीज़ों को सिलेक्ट करके अल्फ़ाबेटिकली या न्यूमेरिकली हम उसको जो है वो सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सेम इसी तरह आप टेबल के अंदर भी जो है वो इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पे सॉर्ट के बटन पे अगर आप क्लिक करें तो ये सॉर्ट बाय आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। सॉर्ट बाय जो है वो मैं कॉलम 2 कर रहा हूँ। टाइप जो है वो टेक्स्ट है मेरा, ठीक है जी, नंबर या डेट नहीं है, यूजिंग पैराग्राफ है और असेंडिंग ऑर्डर में कर रहा हूँ। ठीक है जी, और इसके बाद मैं ओके पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देखें कि उसने जो है वो अल्फ़ाबेटिकली जो कॉलम 2 था मेरा इसको अल्फ़ाबेटिकली सॉर्ट आउट कर दिया और साथ ही इसने बाकी जो कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम्स थे वो भी सारे के सारे जो वो इसने क्या किए हैं, इसको जो है वो सॉर्ट आउट कर दिए उनके साथ ही। ठीक है जी, तो इसमें हम मतलब ऐसा नहीं है कि हम अगर बीच में किसी कॉलम को जो है वो सॉर्ट आउट कर देते हैं अल्फ़ाबेटिकली तो उसका अगला डाटा जो वो आगे पीछे हो जाएगा, तो ऐसा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें हम जो है वो ऑटोमेटिकली इसको जो है वो सॉर्ट आउट कर देता है। ठीक हो गया जी। उसके बाद रिपीट हेडर रोज का ऑप्शन है आपके पास, इस पर अगर आप क्लिक करें, रिपीट हेडर रोज ये मकसद होता है कि अगर आपका जो है वो टेबल एक पेज से दूसरे पेज पे जा रहा है तो नॉर्मली क्या होता है, अगर फॉर एग्जांपल मैं इस टेबल को थोड़ा नीचे ले जाऊं और इसके अंदर मैं कुछ रोज ऐड कर रहा हूँ, ठीक है जी। अब ये देखें कि हमारा टेबल जो है वो आधा इधर मौजूद है और आधा अगले पेज पे है। अब बाज़ औक़ात क्या होता है कि हमें पता नहीं लग रहा जी ये इसकी हेडिंग क्या है, फिर हमें वापस पिछले पेज पे जाना पड़ता है। तो हम हेडर को रिपीट कर सकते हैं ताकि हमारा हेडर जो है वो अगले पेज पे टेबल वही कंटिन्यू होगा। ठीक है जी, रो के बाद अगली वही रो होगी, लेकिन हेडर जो है वो ऑटोमेटिकली ऊपर जो है वो उस पर लग जाएगा, रिपीट होगा। तो अगर आपके पास कोई बड़ा टेबल है जो 2-3 पेजेस के ऊपर है तो आप ये हेडर जो है वो उसके ऊपर इस तरीके से रिपीट कर सकते हैं। ठीक हो गया जी। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है कन्वर्ट टू टेक्स्ट का ऑप्शन। अगर आप टेबल को सिलेक्ट करके कन्वर्ट टू टेक्स्ट करते हैं, ठीक है जी, तो ये आपका जो टेबल है, टेबल ख़त्म होके इसी फॉर्मेट में सिंपल टेक्स्ट आ जाएगा। ठीक है जी, तो वो आप अपनी सेटिंग कर सकते हैं, यानी सेपरेट टेक्स्ट को सेपरेट आप किस तरीके से करना चाह रहे हैं, यानी जो पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, उसको टैब से करना चाह रहे हैं, कॉमा से करना चाह रहे हैं, या पैराग्राफ मार्क से करना चाह रहे हैं, या कोई और अलामत आप लगाना चाह रहे हैं बीच में, तो आप लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ये अलामत लगा देता हूँ और इसके शुरू और आखिर में ठीक है जी। तो इसको मैं कर देता हूँ ओके। तो आप देखें कि ये हमारा जो टेक्स्ट है, जो कॉलम्स थे हमारे, वो सेपरेट हो गए उस बार के ज़रिए से जो मैंने बीच में लगाई थी। तो इस तरीके से हम जो है वो इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास फार्मूले का ऑप्शन है। ये फार्मूले का ऑप्शन हम जो है वो नॉर्मली एक्सेल के अंदर इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे मैं इसको नहीं पढ़ा रहा, अगर आप लोग कहेंगे तो इसको भी मैं इंशाल्लाह पढ़ा दूँगा, लेकिन नॉर्मली हम ये चीज़ जो है वो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कर रहे होते हैं। ठीक है जी। मुख्तलिफ फार्मूले हम लगा सकते हैं, जैसे सम का फार्मूला लगा दिया हमने और कॉलम्स की और वो सारी रेंज बता दी। यहाँ पे हम इसको नॉर्मली इस्तेमाल नहीं कर रहे होते। ठीक है जी। यहाँ तक कोई सवाल किसी के जहन में किसी भी हवाले से?
सर आपने जो टेबल एक सेल जो है वो आगे पीछे किया था, वो तो आपने सेट कर दिया था फौरन, लेकिन अगर हमारे पास 4-5 सेल आगे पीछे हो जाते, लाइन उनकी सही नहीं रहती, तो उनको एक साथ करेंगे।
आप हिसाब से कोई मसला नहीं। फॉर एग्जांपल ये मैंने मेरे ये सेल जो है वो इस तरीके से हो गए। ठीक है जी। देखें ना, मेरे ये सेल, ये खाने जो हैं वो थोड़े से आगे पीछे हो गए। ठीक है, उनको आप एडजस्ट कर सकते हैं, उन सबको सिलेक्ट करें और उनको जो है वो आप इस तरीके से एडजस्ट कर लें, कोई मसला नहीं है। ठीक है जी। सिंगल एक करना है सिलेक्ट आप तो उसको उन दोनों को यानी खानों को सिलेक्ट करें और उसको आप अपनी मर्ज़ी से एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है जी। सिलेक्ट करना ज़रूरी है, अगर आपने एडजस्ट करने हैं तो जिस जिस आपने लाइन को छेड़ना है, जिसको आपने आगे पीछे करना है, उसके दोनों तरफ वाले खाने जो है वो आपने सेलेक्ट करने हैं। ठीक है जी। सेलेक्ट करने के बाद आप उसको, अगर आप कोई भी खाना सेलेक्ट नहीं करते, ठीक है, और उसके सेलेक्ट किए बगैर आप इसको मूव करते तो पूरी की पूरी जो है वो लाइन आपकी मूव होगी इस तरीके से। यही सवाल था शहबाज भाई आपका,
सिलेक्ट करके क्या किया आपने, की कौन से यूज की?
किस सेलेक्ट करने के लिए?
सिलेक्ट करने के बाद।
सेलेक्ट करने के बाद ये देखें, ये मैंने सेलेक्ट किया ड्रैग करके, माउस के ज़रिए से मैंने क्लिक एंड ड्रैग करके सेलेक्ट कर लिया और माउस से ही इसको पकड़ के मैंने कर दिया। की तो मैंने कोई भी यूज़ नहीं की।
सही है, ठीक।
हाँ, इसके लिए की एक्स्ट्रा की कोई भी आपने यूज़ नहीं करनी, जस्ट माउस से आपने पकड़ के इसको जो है वो मूव कर लेना है। ठीक है जी।
और ऑटो फिट जो है इसमें भी ऑटो फिट
ऑटो फिट वाला ऑटो फिट है, ऑटो फिट के ऑप्शन हमारे पास जो है ना, ये देखें हमारे पास दो ऑप्शन तीन हैं। ऑटो फिट विंडो में क्या करता है कि आपका टेबल जो है वो जो आपके पेज का मार्जिन है उस पर जो है वो इसको ऑटो फिट कर देगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली, यानी वो आपके जो जितने भी कॉलम्स हैं उसके अंदर थोड़ी थोड़ी स्पेस डाल के, अगर आपने टेबल छोटा, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ से टेबल जो इस तरीके से छोटा किया हुआ था, तो ऑटो फिट विंडो पे आप अगर क्लिक करेंगे तो ये आपके जो पेज का मार्जिन होगा उसके विद इन the margin उसको ऑटोमेटिकली फिट कर देगा आपके तमाम कॉलम्स के अंदर थोड़ी थोड़ी स्पेस डाल के, ठीक है जी, इक्वल स्पेस डिस्ट्रीब्यूट करके, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास जो है वो ऑटो फिट कंटेंट्स का ऑप्शन है, ठीक है जी। ऑटो फिट कंटेंट्स में क्या होता है कि जैसे जैसे आप कंटेंट लिखते जाएंगे वैसे वैसे आपके सेल का साइज़ जो है वो बड़ा होता जाएगा, ठीक है जी। जैसे मैं इसके साथ लिखता जाऊंगा तो ये सेल का साइज़ उस हिसाब से बड़ा होता जाएगा, जैसे मैं टेक्स्ट डिलीट करता जाऊंगा मेरे सेल का साइज़ जो है वो उस हिसाब से कम ज़्यादा जो है वो होता जाएगा, ठीक हो गया जी। उसके बाद है फिक्स्ड कॉलम विड्थ, कि अगर आप ये सिलेक्ट कर लेते हैं तो आपके कॉलम की विड्थ जो है वो फिक्स रहेगी, चाहे आप उसके अंदर जो है वो टेक्स्ट लिख रहे हैं या नहीं लिख रहे हैं, ठीक है जी। आप टेक्स्ट लिखेंगे तो टेक्स्ट नीचे की तरफ जाएगा, आपके कॉलम की विड्थ जो है वो कम ज़्यादा नहीं होगी, ठीक हो गया जी।
जी ठीक है।
टेबल्स के हवाले से और कोई सवाल आपके जहन में, किसी के भी जहन में? क्लियर है सारी चीज़ें?
क्लियर है।
चलें जी, ठीक है जी। हमारी आज की क्लास जो है वो यहीं तक थी। कल को इंशाल्लाह, कल से मुराद नेक्स्ट वर्किंग डे यानी मंडे को हमारी फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी। कल छुट्टी है, मौज करें। सिर्फ मौज नहीं करनी, असाइनमेंट मैंने आपको दी भी है, असाइनमेंट नंबर 3, और आज मैं एक असाइनमेंट नंबर 4 भी एक दे दूँगा। तो ये दोनों असाइनमेंट्स जो है वो आपने जमा करवानी है। तो कल बल्कि परसों, यानी परसों की जो हमारी क्लास है उससे पहले पहले अगर आप जमा करवा देंगे तो ज़्यादा अच्छी बात है। कल को परसों को यानी इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए जी। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। <laughs> शुक्रिया।